हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड संस्कृत बोर्ड परीक्षा, जिसे हम लोग झारखंड मध्यमा परीक्षा के नाम से भी जानते हैं। तो उन्हीं के रिजल्ट के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं कि कब तक आपका रिजल्ट प्रकाशित कर दिए जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि कब तक रिजल्ट आ सकते हैं, तो उसी के रिगार्डिंग हम बात करेंगे। साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि कितने परसेंट कॉपी का अभी तक मूल्यांकन हो चुका है और आपका कॉपी कैसे चेक हो रहा है, इन इन बातों पर भी हम चर्चाएं करेंगे। तो पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि कब तक आपका रिजल्ट आ सकते हैं। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि आपका रिजल्ट कब तक प्रकाशित किए जा सकते हैं, कब तक आपका रिजल्ट आ सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट, जितने भी स्टूडेंट झारखंड मध्यमा परीक्षा दिए हैं, वो सारे स्टूडेंट को रिजल्ट का इंतज़ार है, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम था वो 26 जुलाई से ही स्टार्ट हो गया था और वो आपका 2 अगस्त तक चले थे। तो 26 जुलाई से 2 अगस्त के बीच में आपका एग्ज़ाम हुआ था, जिसमें आपका जो जो टोटल पेपर थे अनिवार्य और ऐच्छिक सारे पेपर 2 अगस्त तक आपका कंडक्ट हो गया था। तो सारे स्टूडेंट का एग्ज़ाम हो चुका है। तो आज 10 दिन हो चुके हैं एग्ज़ाम समाप्ति के, क्योंकि दो को ही एग्ज़ाम समाप्त हो चुके थे। तो आपका कॉपी का जो मूल्यांकन है वो स्टार्ट हो चुका है, आपका कॉपी का जो चेक करना है वो स्टार्ट हो चुका है। तो बीच में एक डेज तो छुट्टी भी था रक्षाबंधन को, थोड़ी सी इसमें टीचर जो होते हैं चेक करने वाले वो थोड़ी उसकी संख्या कम होती है, तो इस वजह से थोड़ी सी देरी लगती है, लेकिन आपका रिजल्ट बहुत जल्द आ जाएंगे। ऐसे नहीं कि बिहार मध्यमा की तरह आपके भी लेट करेंगे, क्योंकि बिहार मध्यमा का अप्रैल में एग्ज़ाम एग्ज़ाम लिया और जुलाई में रिजल्ट दिया था, एक डेढ़ डेढ़ महीना उसमें लगा दिया था, लगभग डेढ़ मंथ उसमें एग्ज़ाम में बिहार बोर्ड वालों को लगाया था। लेकिन आप लोगों को बी बीस दिन हम बोल रहे थे, बीस से पच्चीस दिन में आपका रिजल्ट कभी भी प्रकाशित किए जा सकते हैं, क्योंकि आप में नंबर ऑफ़ स्टूडेंट भी कम है, क्योंकि बिहार में तो ग्यारह हज़ार बैठे थे एग्जाम ए पी आर एग्ज़ाम में, लेकिन इसमें कम है, तो इसलिए आपका रिजल्ट जल्द ही देखने को मिल सकते हैं। और जो एलेवेंथ में नामांकन भी करवाने होंगे जिन स्टूडेंटों को, इन वजह से भी बहुत जल्द आपके रिजल्ट आ सकते हैं। तो हम अनुमानित 25 अगस्त तक कह सकते हैं, 25 अगस्त तक आपको रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इसमें कभी भी आपको रिजल्ट प्रकाशित किए जा सकते हैं, जैसे कि कॉपी चेक हो गया तो आपको कभी भी देखने को मिल सकते हैं रिजल्ट। तो आप निश्चिंत रहिए, कोई चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एग्ज़ाम दिए हैं तो आपका रिजल्ट आएगा ही आएगा, वो भी बोर्ड एग्ज़ाम है तो आपका कैंसिल होने की तो बात ही नहीं होती है। वही दो चार दस दिन आपको इंतज़ार करने पड़ेंगे। अभी तो आपके एग्ज़ाम के दस दिन ही हुए हैं, तो आप कॉपी आपका जो मूल्यांकन है वो स्टार्ट हो चुका है, कॉपी चेक होना। तो हम जो नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे मिलेंगे उसमें हम चर्चाएं करेंगे कि किस तरीके से आपके कॉपी का मूल्यांकन हो रहा है, कि या कह सकते हैं नॉर्मली चेक हो रहा है। नॉर्मली में होता है ये कि स्टेप मार्क भी अच्छे से दे दिया जाता है। जो फेल होने वाले रहते हैं एक दो नंबर दे के ग्रेस देकर भी पास कर दिया जाता है। स्ट्रिक्टली चेक किया जाता है तो उसमें नंबर ऑफ़ स्टूडेंट फेल कर दिए जाते हैं। तो उन्हीं बातों पर हम चर्चाएँ करेंगे कि आपका कैसे कॉपी चेक हो रहा है। तो क्या कि कुछ टीचर से कंसल्ट करने होंगे, उसके बाद ही पता चल पाएगा कि कैसे आपके कॉपी चेक हो रहे हैं। तो आप निश्चिंत रहिए। साथ ही हम ये भी बताएंगे आपको कितने नंबर पर फर्स्ट डिवीज़न होंगे, कितने पे सेकंड होंगे और कितने स्टूडेंट को फर्स्ट आने की ज़्यादा चांसेज है। तो इन सारी बातों पर हम चर्चाएं नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हम आपको एग्जैक्ट डेट भी बता दें कि 25 तक आपका रिजल्ट आने की ज़्यादा संभावना है, 25 तक आपका रिजल्ट कभी भी आ सकते हैं। तो इनके रिगार्डिंग हम सारी फैक्ट बताते रहेंगे, आप सिर्फ मेरे साथ जुड़े रहिए, हम आपको सारे चीज़ बता देंगे कि कैसे कब आपका रिजल्ट आएंगे, कैसे चेक करना है, ये सारी बातें हम आपको बता देंगे। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।